सो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस वीडियो में। आपको पता है कि 2022 आने वाला है, बिल्कुल एक महीना बचा हुआ है। ऐसे में क्या है, काफ़ी सारे लोग इस चीज़ का वेट कर रहे हैं कि अगर हमारा न्यू ईयर पे चैनल स्टार्ट हो जाए, हम किसी नई चीज़ के ऊपर चैनल स्टार्ट करेंगे, या फिर कुछ लोगों ने जो है चैनल को स्टार्ट कर लिया है और हमारे पास कुछ ऐसे भी सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं जिनके चैनल काफ़ी पुराने भी हो चुके हैं, लेकिन उनके पास एक ही प्रॉब्लम है कि उनके चैनल पर अभी तक 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं हुए, 1000 सब्सक्राइबर का वो आपका अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। तो यार आज की इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में कुछ आपको ऐसे प्रो टिप्स लेके आए हैं जो टिप्स आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाले हैं आने वाले समय में जो 2022 आने वाला है। क्योंकि यार हमारे चैनल को स्टार्ट करना ही काफ़ी नहीं होता है, उस पर वीडियो डालना ही काफ़ी नहीं होता है, कुछ चीज़ें होती हैं जिनको हमें करना होता है अपने चैनल पर, तब जाके हमें अच्छा खासा रिजल्ट मिलता है और हमारे चैनल पर 1000 क्या पाँच छः हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट होते हैं। सो गाइस, मैं आपको बताऊं कि मेरे चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर को कंप्लीट करने में मुझे पूरे 2 साल लगा था, लेकिन गाइस उसमें प्रॉब्लम ये थी कि मेरे पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं था कि YouTube पर किस तरीके से काम करना है। और गाइस मैंने अपना चैनल जो है 2018 में स्टार्ट किया था और मैंने स्टार्टिंग से उस पर काम भी नहीं किया था। उस पर जब मैंने रेगुलर काम करना शुरू किया है लगभग एक साल बाद 2019 के लास्ट में जाके, लेकिन उसके बाद भी मैं YouTube tips से रिलेटेड कोई भी वीडियोस को नहीं देखता था और ना ही मेरे पास कोई अच्छा एक्सपीरियंस था। लेकिन जब मेरे चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए, मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ। सो गाइस अभी मैंने आपको बताया कि मेरे चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर को कंप्लीट करने में पूरे 2 साल लगा था, लेकिन उसके बाद आपको बताएं कि 5000 सब्सक्राइबर प्लस और कर लिए, मतलब मेरे चैनल पर टोटल 6000 सब्सक्राइबर हैं। तो 5000 सब्सक्राइबर को कंप्लीट करने में मुझे एक साल भी नहीं लगा, मतलब एक साल से कम समय में मैंने 5000 सब्सक्राइबर को गेन कर लिया। मेरे चैनल पर अभी टोटल 6000 सब्सक्राइबर है। लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोग बोलेंगे कि Kapil Bhai, जब आपने खुद अपने चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर को 2 साल में कंप्लीट किया तो आप मेरे को क्या बता रहे हो, मेरे को क्या समझा रहे हो। सो गाइस आपको बता दूं, मेरे पास उस समय कोई भी आइडिया, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं था, लेकिन अब मेरे पास जो मेरे चैनल का एक्सपीरियंस है वो मुझे हो चुका है, किस तरीके से चैनल पर सब्सक्राइबर बढ़ते हैं, किस तरीके से काम करना होता है, क्या क्या होता है चैनल पर, सारा कुछ मुझे अपना आइडिया हो चुका है। और जो भी शेयर करूंगा वो अपना एक्सपीरियंस ही आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप एक स्टार्टिंग से अपना चैनल को स्टार्ट कर रहे हो या फिर आपने स्टार्ट कर लिया है, सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं हो रहे हैं, तो यार इस वीडियो को यार ज़रूर देखना, कुछ ना कुछ तो अलग जरूर मिलेगा। स्टार्टिंग में क्या होता है कि हमारे चैनल पर सब्सक्राइबर नहीं होते हैं, जिस कारण व्यूज़ नहीं आते, और जब तक व्यूज़ नहीं आएंगे तब तक हमारे चैनल पर सब्सक्राइबर नहीं आ सकते। तो सबसे पहला जो है हमारा वीडियो मैटर करता है कि हम किस तरह का वीडियो अपलोड करते हैं। मेरा रिकमेंडेशन ये है मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से कि आप अगर आपका स्टार्टिंग चैनल है तो शुरुआत से कुछ ऐसे वीडियोस को अपलोड करो, जैसे कि किसी का ट्यूटोरियल होता है, जैसे कि हाउ टू रिमूव वीडियो की background, how to remove photo background, कुछ एंड्रॉइड से रिलेटेड जैसे कि फ़ोन रीसेट किस तरीके से होता है, वीडियो एडिटिंग का सबसे अच्छा ऐप कौन सा है, मतलब काइन मास्टर के ट्यूटोरियल लगा सकते हो। मतलब कुछ इस टाइप के आपको वीडियो अपलोड करने हैं जो ट्यूटोरियल टाइप के होते हैं, जिनसे कुछ किसी को सीखने को मिलता है। ऐसे में क्या होता है, ये वीडियो कुछ लंबे भी हो जाते हैं और इसी के साथ साथ ये वीडियो लॉन्ग टाइम तक लोग सर्च भी करते हैं। देखिए अगर किसी ने 2016 में 17 में कोई वीडियो अपलोड किया होगा कि how to remove photo background, तो उस कीवर्ड को आज भी कुछ लोग सर्च करते हैं जिन्हें नहीं पता है कि फोटो की बैकग्राउंड को कैसे रिमूव करते हैं।
तो ऐसे में क्या है कि वो कीवर्ड उस समय से आज तक सर्च किया जा रहा है। लेकिन अगर आप कुछ ऐसे कीवर्ड पर काम करते हो जैसे आजकल जो ट्रेंड में चल रहा है, तो अगर आप ट्रेंडिंग वीडियो पर काम करते हो तो ऐसे में आपकी वीडियो पर व्यूज़ तो आ सकते हैं, पर वहाँ से आपको सब्सक्राइबर नहीं मिलेंगे। सब्सक्राइबर आपको एक वैल्यूएबल वीडियो से ही मिलते हैं। अगर आप कोई ट्यूटोरियल वीडियो बनाते हो या फिर किसी चीज़ के बारे में आप कुछ समझाते हो, तो मेरा मतलब ये है कि आपको कुछ ऐसे लॉन्ग टाइम सर्च कीवर्ड पर ज़्यादा काम करना है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, किसी भी चीज़ के सिखाने का ट्यूटोरियल बना सकते हो। तो मेरा मतलब समझ गए कि आपको किस तरीके से स्टार्टिंग में वीडियो बनानी है। साथ में आपको क्या करना है कि कुछ ना कुछ एक दो ट्रेंडिंग पर भी वीडियो बनाते रहिएगा। ऐसा नहीं है कि मैंने बता दिया लॉन्ग टाइम सर्च कीवर्ड पर बनाना है तो आप ट्रेंडिंग पर ना बनाओ, आपको ट्रेंडिंग पर भी बनाना है। तो दोनों पर कवर कीजिए और अच्छे खासे व्यूज़ और सब्सक्राइबर को गेन करिए। साथ में प्रो टिप्स नंबर हमारा टू आता है, वो हमारा रिलेटिव थंबनेल पर हमें काम करना, वो सबसे ज़्यादा जरूरी है कि आपने अगर किसी भी कीवर्ड पर काम किया है, मतलब वीडियो बनाया है, उसके बाद आप उस कीवर्ड को YouTube पर सर्च कीजिए। वहाँ से क्या होगा कि आपको कुछ थंबनेल के आइडियाज़ मिल जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ how to rename file, तो यहाँ पर क्या है कुछ बहुत सारे थंबनेल्स आ जाते हैं, अपने साइड में देख सकते हो। तो इस कीवर्ड को अगर जो लोग भी सर्च करते हैं तो उनके साथ यही चीज़ खुल के आती होगी। अब ऐसे में जित-, जिसका भी थंबनेल अच्छा है उस वीडियो पर सबसे ज़्यादा क्लिक आते हैं। तो आपको क्या करना है, जो भी थंबनेल यहाँ पर रिलेटिव में शो कर रहे हैं इनसे अच्छा बनाने की कोशिश करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो रीनेम फाइल को मैंने सर्च किया है तो यहाँ पर जितने सारे थंबनेल आ रहे हैं इन सबसे अच्छा मेरा थंबनेल है और इसी वजह से मेरा वीडियो जो है सबसे ज़्यादा आगे टॉप पे जा रहा है और इस पर अच्छे खासे व्यूज़ भी आए हैं। तो यही होता है कि आपको अपना थंबनेल सबसे ज़्यादा अच्छा बनाना है अपने रिलेटिव से, मतलब आपका जो कीवर्ड है उसको सर्च करके देखिए और वहाँ से जो थंबनेल आते हैं उनसे कुछ आइडियाज़ निकालिए कि आपको किस तरीके से थंबनेल बनाना है और उनसे अच्छा बनाने की कोशिश कीजिए। थंबनेल बनाने का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक, आप जाके वहाँ से भी सीख सकते हो कि मैं थंबनेल किस तरीके से बनाता हूँ। अब बात करते हैं हम प्रो टिप्स नंबर तीन, वो है हमारा वीडियो और प्लस वॉइस क्वालिटी। अगर आपकी वीडियो पर कोई क्लिक कर देता है तो उसको आपकी वीडियो से कुछ समझ आना चाहिए, तो इसीलिए आपकी वीडियो में क्वालिटी होना ज़रूरी है। अगर आपके पास डीएसएलआर नहीं है तो आप मोबाइल से शूट कीजिए, पर अच्छा कीजिए, ज़्यादा दूर मोबाइल मत रखिए, जूमिंग करके मत बनाइए, अपने मोबाइल को थोड़ा पास में लाइए और वीडियो को बनाइए। तो ये सब करने से क्या होता है, जब आपकी वीडियो और ऑडियो क्वालिटी अच्छी होती है तो सामने वाले को आपकी वीडियो अच्छी लगती है, पूरा कुछ समझ में आता है, जो भी कुछ समझने को आया था, और उसके बाद सीधे सीधे वो आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लेता है। अब सबसे लास्ट में एक प्रो टिप्स और है हमारा, जो है हमारा कीवर्ड रिसर्च का। अगर आप अपनी वीडियो को बना के अपलोड कर देते हो तो आपको कुछ कीवर्ड रिसर्च करना भी आना चाहिए, क्योंकि गाइस अगर आप अपनी वीडियो अपलोड करते हो तो आप देख सकते हो यार आजकल बहुत ज़्यादा कंपटीशन है YouTube पे, तो ऐसे में बहुत सारे लोग इस टॉपिक पर वीडियो अपलोड करते होंगे, तो ऐसे में उनके वीडियो भी वहाँ पर आते हैं, तो आपका वीडियो कहाँ आ रहा है ये तो पता नहीं। तो इसलिए आपको अपने वीडियो को ऊपर लाने के लिए आपको अच्छे से कीवर्ड रिसर्च करना आता हो कि कौन से कीवर्ड पर सर्च ज़्यादा हो रहा है, कौन से कीवर्ड पर कंपटीशन कम है, स्कोर कितना है। तो ये सारी चीज़ें पता करने के लिए आप मेरे एक नेक्स्ट वीडियो को देख सकते हो, जो आपको अभी थोड़ी देर के बाद स्क्रीन पर ही दिखेगा। और गाइस ये वीडियो बस इतना ही था। शायद ये प्रो टिप्स आपके आने वाले समय में 2022।
में बहुत ज़्यादा काम आएंगे। तो गाइस इनको अप्लाई ज़रूर कीजिएगा और आप किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के ऊपर मत जाइएगा सब्सक्राइबर को बढ़ाने के लिए। अगर आप अच्छे तरीके से काम करोगे, कुछ इस तरीके की जो मैंने टिप्स बताएं इनका यूज करोगे तो आपके चैनल पर डेफिनेटली सब्सक्राइबर बढ़ेंगे। और अलावा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। यहाँ पर आपको आने वाले समय में और भी वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। तो स्क्रीन पर आपको जो वीडियो दिख रहा है ना, इस पर जरूर क्लिक करो और क्लिक करके अभी जानो कि किस तरीके से अपने वीडियो के लिए आपको टॉप कीवर्ड रिसर्च करना है। तो अगर आपने यहाँ तक इस वीडियो को देखा है तो बहुत बहुत धन्यवाद।